कि जितना देश दूत्रों का इसार इतना हमारा भी है, हम मरने के लिए पैदा नहीं हुए, जो चाहता हमारी हत्या कर देता है, मुझे रखने पे, घोडी पे बैठने पे, मट्की छूने पे हमारी हत्या हो रहे, क्या बदला है सर, 70 साल बाद भी, दलित पिछडे मुसल्मानो पे इंसा निरुपूरिये सर, मेरा आपसे संदक्षन के साथ, जैवीम, माम अहिम राष्टपर जी के अभीबासन पर धन्यवाद प्रस्थाव पर बोलने को आपने मुझे अवसर दिया, इसके लिए मैं आपका अभारी हूँ, सभापती मौदे, सर पर्थम मैं बहुजन सम आज मैं जन में सभी संतों गुर्वों महान पूर्शों को नमन करता हूँ, जिन मैं महात्मा जोती बाफूले, डॉक्टर बावा साहब अंबेटकर, मानेवर काशीराम साहब को मैं याद भी करता हूँ आज के दिन पर, सार सार नगीना की महान जनता, और भीम आर्मी और हम पूरा शहर के रूप में दुनिया का सबसे महाल लोक्तांतरिक दर्शन दिया, अदेक्स मोदे, माने सभापती जी, 14 अगर्त 1947 को ये देश अंग्रेजों के अधीन था, 15 अगर्त 1947 को हम लोग आजाद हुए, 16 अगर्त 1947 को देश आजादी में था, लेकिन धन दर्ती बटवारा नहीं हुआ, जो साधन संसाधन थे, उनमें बटवारा सही रूप सना होने कारण, एक बहुत बड़ी अबादी सुधाव से बंचित और सम्मान से बंचित रह गई, उनको सम्मान देने के लिए और अंतिम व्यक्ति तक सुधाय पहुँचे, इसके लिए लोक्तं रणना कराये जाएगी, और साथ साथ संख्या के अधार पर आरेक्षन जो है वंचित वर्गों का बढ़ाये जाएगा, उसके साथ साथ जब राश्पती जी अभीवाशन पर बात रख रही ती तो उन्होंने सहरी और ग्रामिन, शेत्रों के विकास की बात कही, और ये भी क की उनके साथ काश्ट एक्टोरि वाशती, लियांतर उनकी हत्या हो रही है, साथ साथ जो सरकारी करम्चारी है दफ्तरों में उनके साथ भी, यह सेश्टी ओभी सी और मुस्लिम और अन्य धार्मिक लब संखे के उनके साथ भी मानने सभापती जी जातीकत और धार्मिक जो है सोशन किया जा रहा है इसलिए मेरी मांग भी यह कि पुरानी पेंशन को भी अधिक जी बहाल किया जाए जो करमचारी देश की सेवा में लगे साथ साथ सभापती जी भाजपाने चुनावी लाब के लिए सबका साथ सबका विकास के नारे दिये जो खोकले हैं क्योंकि दस साल में दलिप पिछड़े अधिवासी मुस्लिम और अन्य धार्मिक लब सब के जो अत्यचार हुए है वो किससे छिपेवे नहीं है ये गलत है ये बंद होना चाहिए सभापती महोदे जी महामाहिम राष्टपती जी के अभी भाषण में नीजी छेत्रों में SCST OBC को रिजर्वेशन देने का कोई लेक नहीं हुआ है जो कि आज चर्चा का विशा है क्योंकि 98% प्राइवेट सेक्टर है 2% सरकारी सेक्टर है तो 98% प्र सोचना पड़ेगा माने सभापती जी जिस छेत्र से मैं चुनके आऊ नगीना से वो बहुत पिछड़ा छेत्र है उस छेत्र में कोई विशेस आर्थिक पैकेज नहीं दिया गया रोजगार की सेवाई नहीं है नोजवान प्लायन करता है IIT IIM AIMS केंद्रे मानसून से तरा गया है मेरा छेत्र बाड से बहुत प्रभावित है इसलिए मैं आपसे आगरे करूँगा कि वहां के लोगों को बाड संजाद दिलाई जाए माने सभापती जी चीन हमें आख दिखा रहा है और लगातार हमारे देश की सिमाओं में घुस्पेट कर रहा है इ माने सभापती जी पिछले सारे परदान मंत्रियों ने मिलकर जितना कर्ज लिया है उससे दुगना कर्ज हमारे वर्तमान के परदान मंत्री जी ने लिया है किसान अगर अपना कर्ज माप कराने के लिए जाता है तो लाटी जेनली पड़ती है जबकि सरकार ने धन्ना सेटो का 15 लाग करोड रुपय माप किया है इस ओर हमें ध्यान देना पड़ेगा हमारी आने वाली पीडियों को ये कर्द चुकाना पड़ेगा माने सभापती महोद जी किसानों को MSP की लीगल गरंटी तथा किसानों का कर्द माप होना चाहिए साथ साथ दो प्रेल 2018 को SCST के बच्चों पे बहुत बड़े पैमाने पर मुकदमे लगे थे वो हमारी लड़ाई सही थी ये सुप्रिम कोर्ट नहीं माना और बाद में सरकार नहीं माना वो मुकदमे तुनत वापिस हो होने चाहिए माने सभापती जी प्रेस जो है उस पर भी सिकंजा कसा जा रहा है जो पत्रकार सरकार खिलाब बोलता है नोकरी से आथ दोना पड़ता है और सोशल मीडिया आमारा अतियार है उस पर तरह द्रह के परतिमा लगा जा जा रहे हैं और विरोध करने वालों को सोश की सिपाई भरती सभापती जी और नुट्यार सिक्सक भरती में आर्वा आक्सन गोटाला हुआ है कोई पूछने वाला नहीं खून के आंसु रो रहे हैं बच्चे बिरोजगारी का दंस युवा जहेल रहे हैं इसलिए मेरा आग रहा है कि युवाओ के लिए कि पर सभापत करें चल सकते माने सभापती जी मैं पहली बार बोल रहा हूं आप कहेंगे मैं बैठ जाओंगा मैं आपकी बात मैं सवेदानी मर्यादा को पालन करूंगा एक मगर हम तो माने सभापती जी सुनी रहे हैं आप बोलिए एक में दनेवा दनेवा सब्सक्राइब अदेख सभार को वादा किया तो सरकार ने वह भी पूरा निकिया और महिलाओं में भी अपिछडे और मुस्लिम वर्क्या दिवासी वर्क्या महिलाओं के साथ आज भी न्सी आर्वी का डाटा कहता है जो जुल्म हो रहा है वह सैन यह नहीं सर साथ साथ कोवीड में तेरती हमने लंगा में देखिए और मतूरों का हाल भी हमने देखा है सभापती जी अश्टी के योगड़ता ब्यारती को एनफस करके जिससे निकाला जारा लेटरल एंट्री करके जिस तरह हमारे राष्टे बंद के जए यह भी हम देख रहे हैं सभापती जी साथ-साथ मेरा यह कहना ह अश्यू है कि प्राइवेट करमचारी सर और सरकारी भी कई जगा पर आठ से ज्यादा घंटों से काम करते हैं और उनको जो सर उचित वेतन में मिलता तो नियूंतम वेतन 20,000 रुपे तैहो और 24 घंटे की जीटी उधारन के तोर पर यूपी पुलिस सर बहुत पूरा काम कर पूरा करते हैं वो लोग वो राजी के विशे हैं आप यहां राज्य सरकार के लिए भी आपके संग्यान में डालना हूं विशे सर पुलिस सब जेंगा हैं सर लेकिन सवाल यह सर बहुत करशिना बात हैं आठ घंटे की दूटी और वेतन विशंक्तर बोटर स्कीम से उनको जो बाहर किया जाए माने हैं सभापती जी एक मिनट चाहिए सभापती जी राष्ठपती जी ने धरम के बारें बात की थी राम मंदिर से पहले हमारे गुरुघर तुकलगाबाद का फैसला था राष्ठपती जी वो सभापती जी अभी तक डिली में स्थित सद्कुर कोड़ी पर बैठने पर मट की चूने पर हमारी हत्त्य है और क्या बदला है सर 70 साल बाद भी दलित पिछडे मुसल्मानों पर इंसा निरुकूरिये सर मेरा आपसे संदक्षन के साथ यह आगरे है कि इन घटनाव को रोका जाए और देश किसी की बपोती नहीं है सविदान स चलेगा सर्दान शेरकानी बर्दाजनी की जाएक सर दन्यवाद